हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग Financial Market के बारे में पढ़ेंगे। Financial Market एक ऐसी मार्केट होती है जहां पर पैसों का लेन देन होता है। जिसके पास ज़्यादा पैसे होते हैं वो उधार में पैसों को देता है और जिसको पैसों की ज़रूरत होती है वो उधार में पैसों को बोरो करता है। बट क्वेश्चन ये है कि लोग उधार में पैसों को क्यों बोरो करते हैं? तो इसके कई सारे जवाब हो सकते हैं। हो सकता है कि आपको एक नया बिजनेस शुरू करना हो जिसके लिए आपके पास पैसों की कमी हो। इसके अलावा हो सकता है कि आपका एक एग्जिस्टिंग बिजनेस तो हो, लेकिन उस बिजनेस को आप और ज़्यादा फास्ट रेट से ग्रो करना चाहते हो और उसके लिए ज़्यादा पैसों की ज़रूरत हो। और ऐसा भी हो सकता है कि आपके पास अचानक से कुछ अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंडिचर्स आ गए हों जिन्हें आपको कवर अप करना है। तो इन चीज़ों के लिए आपको पैसों की ज़रूरत पड़ सकती है और ये पैसा आप Financial Market से उधार पर ले सकते हैं, जहाँ पर ऐसे लोग मौजूद हैं जिनके पास पैसा सरप्लस में है और वो अपने पैसों को उधार में देने के लिए तैयार हैं। लेकिन यहाँ पर एक प्रश्न और भी है, और प्रश्न ये है कि कोई भी अपना पैसा किसी दूसरे इंसान को क्यों देना चाहेगा? तो इसके लिए भी कई सारे कारण हो सकते हैं। पहला रीज़न है इंटरेस्ट यानी ब्याज। फॉर एग्जाम्पल, जब मैं अपना पैसा ब्याज पर किसी दूसरे को देता हूँ तो उस पैसे पर मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि जब एक तय ड्यूरेशन के बाद मुझे पैसा वापस मिलेगा तो साथ ही साथ मुझे उन पैसों पर कुछ इंटरेस्ट भी मिलेगा। और इसके अलावा पैसों को देने वाले की एक्सपेक्टेशन डिविडेंड की भी हो सकती है। डिविडेंड का मतलब है कि बोरोवर ने उस पैसे पर जितना प्रॉफिट कमाया है उस प्रॉफिट का कुछ परसेंटेज। तो ये वो रीजंस हैं जिनकी वजह से Financial Market में पैसों का लेन देन होता है। अब ये जो Financial Market है ये बेसिकली दो तरह की होती है, Money Market और कैपिटल मार्केट। Money Market में पैसों का लेन देन कम अवधि के लिए होता है, यानी अगर मैं 364 डेज़ या उससे कम दिनों के लिए पैसे उधार पर लेना चाहता हूँ तो ये काम मैं Money Market में कर सकता हूँ। बट अगर मैं 365 डेज़ या उससे ज़्यादा समय के लिए पैसे उधार में लेने या देना चाहता हूँ तो उसके लिए मुझे कैपिटल मार्केट जाना होगा, क्योंकि कैपिटल मार्केट एक लॉन्ग टर्म Financial Market है और Money Market एक शॉर्ट टर्म Financial Market है। बट यहाँ पर एक मेजर क्वेश्चन है, और क्वेश्चन ये है कि Financial Market को इन दो सेगमेंट्स में डिवाइड करने की ज़रूरत क्या पड़ी? क्या फ़र्क पड़ता है कि मैं पैसे 50 दिन के लिए उधार में लूँ या फिर 500 दिन के लिए? अल्टीमेटली उस पैसे पर जो इंटरेस्ट मुझे पे करना है वो मैं पे कर ही दूंगा। तो इस मार्केट सेगमेंटेशन की आखिर ज़रूरत क्या है? तो बात यह है कि ये दोनों मार्केट्स अलग-अलग पर्पस को सर्व करती हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मुझे एक नई कंपनी सेटअप करनी है तो ऑब्वियस सी बात है कि मैं एक साल में पैसे तो रिटर्न नहीं कर पाऊँगा, उसके लिए मुझे जो लोन चाहिए वो लंबे समय के लिए चाहिए होगा। बट अगर मेरी एग्जिस्टिंग कंपनी जो एकदम बढ़िया चल रही है, लेकिन इस महीने थोड़ी सी दिक्कत हो गई, कुछ फॉरेन कंपनीज से मेरी पेमेंट आने वाली थी वो डिले हो गई है, और ऐसे में मेरे पास इतने फंड्स नहीं है कि मैं अपने एम्प्लॉयज़ की सैलरी इस महीने दे पाऊँ, तो इस सिचुएशन में मुझे जो पैसे की ज़रूरत है वो सिर्फ दो से तीन महीने के लिए होगी। जैसे ही मेरा फॉरेन कंपनी से पैसा आ जाएगा, मैं ये पैसा किसी का भी लौटा सकता हूँ। तो आप समझ रहे होंगे कि ये दो अलग-अलग रिक्वायरमेंट्स हैं और इसीलिए इन अलग-अलग रिक्वायरमेंट्स को सर्व करने के लिए दो अलग-अलग मार्केट्स को बनाया गया है, Money Market और कैपिटल मार्केट। लगभग हर एक देश में यही सिस्टम है और वैसे भी इन दोनों मार्केट में जो रिस्क रिटर्न है वो भी अलग-अलग है। Money Market को लो रिस्क लो रिटर्न माना जाता है, जबकि कैपिटल मार्केट को हाई रिस्क हाई रिटर्न माना जाता है। यानी इन दोनों मार्केट्स के पर्पस और कैरेक्टरिस्टिक्स दोनों अलग-अलग हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग Money Market के ऊपर फोकस करने वाले हैं और जब हम लोग बात करते हैं Money Market की, तो Money Market भी दो तरह की होती है, ऑर्गेनाइज्ड Money Market और Unorganised Money Market. Organised money market वो होती है जिसे आरबीआई द्वारा रेगुलेट किया जाता है, जबकि Un-organised Money Market के लिए कोई भी रेगुलेटरी बॉडी नहीं है, ना आरबीआई ना सेबी। इस सेक्टर के जो प्लेयर्स होते हैं वो फॉर्मल बैंकिंग सेक्टर के दायरे में नहीं आते और ना ही आरबीआई द्वारा बनाई गई रेगुलेशंस उनके ऊपर लागू होती हैं। बट ऐसा भी नहीं है कि ये बिल्कुल ही आज़ाद हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं कंज्यूमर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी है मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स की, और इसीलिए Un-organised Money Market का जो दायरा है वो कहीं ना कहीं मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के साथ भी इंटरसेक्ट होता ही है। बट अगर बात की जाए ऑर्गेनाइज्ड Money Market की, तो ऑर्गेनाइज्ड Money Market में कंज्यूमर्स को प्रोटेक्ट करने के रूल्स और रेगुलेशंस बनाने की जिम्मेदारी पूरी तरह से आरबीआई की है और आरबीआई इस बात का ख्याल रखती है कि ये रूल्स और रेगुलेशंस सभी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस द्वारा डिलीजेंटली फॉलो किए जा रहे हैं। एक्चुअली किसी भी मार्केट में अगर एक रेगुलेटरी बॉडी हो तो उसके बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। पहला बेनिफिट ये है कि इससे इन्वेस्टर्स और ऑपरेटर्स जो इस मार्केट में ऑपरेट कर रहे हैं उनको एक तरह से प्रोटेक्शन मिल जाती है। इसी के साथ साथ किसी भी तरह के फाइनेंशियल फ्रॉड और अब्यूज़ से उनको प्रिवेंट किया जाता है और साथ ही साथ फाइनेंशियल सिस्टम की स्टेबिलिटी और कॉन्फिडेंस भी प्रमोट होता है। बट अगर हम लोग बात करें Un-organised Money Market की, तो वहाँ पर इस तरह का कोई भी बेनिफिट्स अवेलेबल नहीं है, क्योंकि वहाँ पर कोई भी रेगुलेटरी बॉडी नहीं है। लेकिन फिर भी हमारे देश में इस तरह की huge unorganised money market ancient time से लेकर आज तक इंडिया में चली आ रही है और इसमें कुछ भी इलीगल नहीं है। इनफैक्ट गवर्नमेंट भी इसके बारे में अवेयर है। इंडिया की Un-organised Money Market को तीन पार्ट्स में कैटेगराइज किया जा सकता है: indigenous bankers, unregulated non bank financial intermediaries और मनी लेंडर्स। चलिए इन तीनों को डिटेल में समझते हैं और देखते हैं कि किस तरह से ये Money Market में ऑपरेट करते हैं। शुरुआत करते हैं इंडिजीनियस बैंकर्स से।
देखिए, यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं ऐसी कई सारी प्राइवेट फर्म्स या इंडिविजुअल्स की जो किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी को बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। ये लोग एक्चुअली में इसी कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं और कई सारी जनरेशन से इसी तरह की बैंकिंग सर्विसेज अपनी कम्युनिटी के लोगों को प्रोवाइड करते आ रहे हैं। और ये लोग इस कम्युनिटी के लोगों की नीड्स, इनकी ज़रूरतों को बेहतर ढंग से समझते हैं। और यही कारण है कि इस कम्युनिटी के लोग एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई जैसे बड़े बैंक्स के मुकाबले इन इंडिजीनियस बैंकर्स को ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि ये लोग ज़्यादा अप्रोचेबल, फ्लेक्सिबल और इनके कनेक्शंस भी इस कम्युनिटी के लोगों के साथ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। इस तरह के इंडिजीनियस बैंकर्स हमारे देश में बहुत सारी जगह पर फैले हुए हैं, लेकिन फिर भी कम्युनिटी के आधार पर चार तरह के इंडिजीनियस बैंकर्स को आइडेंटिफाई किया गया है। ये हैं गुजराती श्रॉफ, मुल्तानी और शिकारपुरी श्रॉफ्स, चेटियार्स जो कि साउथ इंडिया में पाए जाते हैं, और इसके अलावा मारवाड़ी कायाज। तो ये तो बात हुई इंडिजीनियस बैंकर्स की। चलिए अब देखते हैं नॉन बैंक फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज को। बेसिकली कोई भी पार्टनरशिप फर्म या इंडिविजुअल्स जो कि बैंकिंग सर्विसेज तो प्रोवाइड नहीं करते हैं, लेकिन कई सारी फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। ऐसी पार्टनरशिप फर्म्स या इंडिविजुअल्स को नॉन बैंक फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज यानी एन बी एफ आई कहा जाता है। अब ये लोग जो फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं ये किसी भी तरह की हो सकती हैं। ये लोन हो सकता है, इंश्योरेंस हो सकता है, इसके अलावा चिट फंड्स या फिर साउथ इंडिया में जो निधि योजना चलती है, इस तरह की जो भी सर्विसेज होती हैं वो बेसिकली फाइनेंशियल सर्विसेज की ही कैटेगरी में आती हैं। तो अगर कोई भी पार्टनरशिप फर्म या फिर इंडिविजुअल जो इस तरह की फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करवा रहा है और जिसे बैंकिंग लाइसेंस नहीं मिला हुआ है, उसे एन बी एफ आई कहा जाता है। और ये N B F Is basically customers को बहुत ही हाई इंटरेस्ट रेट पर फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करवाते हैं। तो क्वेश्चन ये भी है कि अगर कस्टमर्स को ये फाइनेंशियल सर्विसेज इतने हाई इंटरेस्ट रेट पर मिल रही हैं तो ये कस्टमर्स इन एन बी एफ आईज के पास जाते ही क्यों हैं? तो ऑन अ लाइटर नोट इसका सिंपल सा आंसर है, बैंक्स भी सिर्फ उन्हीं लोगों को लोन देते हैं जिनको वाकई में लोन की ज़रूरत ही नहीं है। तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर आपकी क्रेडिट रेटिंग ख़राब है और आप पुराने डिफ़ॉल्टर हो और आपको कोई भी बैंक लोन देने के लिए तैयार नहीं है और आपको पैसों की ज़रूरत है, तो फिर पैसा कितने भी इंटरेस्ट रेट पर मिलेगा आपको लेना ही पड़ेगा। तो ये तो बात हुई एन बी एफ आईज़ की, लेकिन एन बी एफ आईज़ भी अनरेगुलेटेड और रेगुलेटेड दोनों तरह की हो सकती हैं। तो ये जो अनरेगुलेटेड एन बी एफ आईज़ हैं यही हैं जो बेसिकली Un-organised Money Market को बिलोंग करती हैं। और अभी के लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके लिए ये है कि ये जो रेगुलेटेड एन बी एफ आईज़ होते हैं इनमें से एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ एन बी एफ आईज़ को एन बी एफ कहा जाता है, यानी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज। इनके बारे में हम लोग आगे की वीडियोस में डिटेल में कवर करेंगे, बट अभी के लिए ये इन्फॉर्मेशन आप लोग याद रख सकते हैं। अब बात करते हैं मनी लेंडर्स की, जो कि थर्ड कैटेगरी है Un-organised Money Market की। यही वो लोग हैं जिन्हें हमने पुरानी मूवीज़ में थोड़े से पैसों के लिए लोगों के घर, ज़मीन सब कुछ हड़प करते हुए देखा है। ये लोग या तो इंडिविजुअल्स की तरह काम करते हैं या फिर इनका एक छोटा सा बिजनेस होता है जहाँ पर ये लोगों को पैसा उधार में देते हैं और इनका इंटरेस्ट रेट इतना ज़्यादा हाई होता है कि लोग इनका पैसा नहीं चुका पाते और उसके बदले ये लोगों को बंधुआ मजदूर तक बना देते हैं। तो ये जो इनका बिजनेस का नेचर है ये काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉयटेटिव होता है। और ये मनी लेंडर्स बेसिकली दो तरह के होते हैं। एक होते हैं प्रोफेशनल मनी लेंडर्स, जिनका जो मेन काम है वो मनी लेंडिंग ही होता है, और दूसरे हैं नॉन प्रोफेशनल मनी लेंडर्स, जिनका कोई दूसरा बिजनेस भी होता है बट साइड बाय साइड ये मनी लेंडिंग का काम भी करते रहते हैं। तो ये थी डिटेल्स Un-organised Money Market की। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ऑर्गेनाइज्ड Money Market के बारे में पढ़ेंगे। इंडिया की हिस्ट्री, इंडियन पॉलिटी और Indian Economy को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.